हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक कप मूंग की दाल से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हल्का फुल्का नाश्ता। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में, ब्रेकफास्ट में कभी भी बना सकते हैं। बिना तेल का बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेगा। तो इसको बनाने के लिए हमने एक कप मूंग की दाल को तीन से चार घंटे के लिए सोक कर लिया था। अब ये मूंग की दाल अच्छे से फूल गई है। अब इसे हम डाल देंगे मिक्सी जार में। और यहाँ पे ना अगर आप बच्चों के लिए स्पेशली बना रहे हैं तो थोड़ा सा तीखा कम रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च नहीं ऐड की है। इसी तरह थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब ये ना काफ़ी ज़्यादा ये थिक हो जाती है और जब इसका नाश्ता बनाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा सख्त बनता है। जो ये नाश्ता बने वो एकदम हल्का फुल्का सा बने, इसके लिए हम इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। सूजी डालने से जो नाश्ता बनता है वो बहुत ही फूला फूला सा बनता है। पानी डालकर इसे हम फिर से ग्राइंड कर लेंगे तो ये एकदम फ्लफ़ी सा बैटर बनकर तैयार हो जाता है। अब इस बैटर को किसी बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। सूजी को ज़रूर से ऐड करिएगा, इससे नाश्ता बहुत ही फूला फूला बनेगा। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच नमक या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा। साथ में डालेंगे चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और इसके साथ डालेंगे इसमें चुटकी भर हींग, बहुत बढ़िया टेस्ट देती है और साथ में गैस एसिडिटी भी नहीं होती है। आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला, कुछ करी पत्ता लिए हैं जिन्हें काट करके डाल दिया है, एक बारीक कटा हुआ प्याज डाला है, बारीक कट की हुई हरी मिर्च डाली है और साथ में डाल दिया है थोड़ा सा पत्ता गोभी। सब्जियां यहाँ पे जो भी हो आपके पास वो डाल दीजिएगा और जो पसंद हो वो डालिएगा, जो ना पसंद हो उन्हें स्किप कर दीजिएगा। जितनी सब्जियां डालेंगे उतना ही ये टेस्टी हेल्दी बनकर तैयार होगा। मूंग की दाल से बना रहे हैं तो हाई प्रोटीन है, इसमें भरपूर प्रोटीन है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब यहाँ पे डालेंगे चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्स कर देंगे। इससे ये एक्टिवेट हो जाएगा और बहुत ही फ्लफ़ी सा बनकर तैयार होगा। अगर आपके पास समय है तो इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रख सकते हैं, फिर आप इसमें बेकिंग पाउडर ना यूज़ करिएगा। अब यहाँ पे हमने दो लिए हैं छोटे साइज़ के आलू उबले हुए रखे थे तो वो डाल देंगे। अगर आलू नहीं है तो आप बिना आलू के भी बना सकते हैं या फिर कच्चा आलू ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो उबला हुआ आलू था, इसे हमने अच्छे से कद्दूकस कर दिया है और इसके कितने अच्छे से लच्छे निकल कर आए हैं। आप इसे ना अच्छे से मिला देंगे इसी बैटर में और जब हम इसे मिलाएंगे तो आलू के साथ जब ये मिक्स होगा तो काफ़ी ज़्यादा थिक हो जाएगा। हमें इतना ज़्यादा थिक बैटर नहीं चाहिए। तो जो हमने मिक्सी जार में इसको पीसा था ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा बैटर लगा है, तो उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसका जो बैटर है उसे निकाल देंगे और वही पानी हम उसमें डाल देंगे।
और हमने यहाँ पे आधा कप के जितना पानी डाला था और पूरा पानी हम इस बैटर में डाल देंगे। अब ये एकदम हमारा परफेक्ट बैटर बनकर तैयार है। इधर हमने एक तवा लिया है। यहाँ पे हम कोई भी नॉन स्टिक बर्तन नहीं यूज़ करेंगे, सिंपल इसे रोटी वाले तवे पे बनाएंगे। तवे पे हल्का सा घी लगा लिया है ब्रश से और इसमें डाल देंगे ऊपर से सफ़ेद तिल। एक तो ये दिखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, दूसरे जब ये खाने में आते हैं तो बहुत ही अच्छा क्रंच देते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच बैटर डाल देंगे और इसे हल्के हाथों से फैला देंगे। ध्यान रखिएगा ये नाश्ता थोड़ा सा मोटा ही रहता है, इसे आप मीडियम फ्लेम पे सेकिएगा। हल्का सा घी और लगा देंगे ऊपर से ताकि ये बढ़िया से सिक जाए और बहुत ही क्रिस्पी सा बनकर तैयार हो। और ये देखिए एक तरफ से अच्छे से सिक गया है तो धीरे से कलछी को लगाएंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है और इसे हल्के हाथों से पलट देंगे। अब इसे ना अलट पलट करते हुए दोनों तरफ से हमें क्रिस्पी होने तक सेकना है। मध्यम आंच पे सेके, इससे ये बहुत ही अच्छा सा अंदर तक एकदम सिकेगा और ऊपर से इसका टेस्ट बहुत ही करारा करारा सा बनकर तैयार होगा। और ये देखिएगा बहुत ही फूला फूला हमारा टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार है, जो कि ये बड़े से लेकर बच्चों तक सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आप वेट लॉस अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं उसमें भी इस नाश्ते को शामिल कर सकते हैं। बहुत ही रिच प्रोटीन से भरा हुआ नाश्ता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बच्चों को अगर आप एक बार इस तरीके से बनाकर देंगे ना, पूरा टिफ़िन बच्चे फिनिश करके आएंगे। और इसे ना अलट पलट करते हुए बहुत ही अच्छे से सेक लिया है, कितना अच्छा सा कलर आया है। बस इसे आप बच्चों के मनपसंद केचप, चटनी, सॉस के साथ सर्व करिएगा। बच्चों के टिफ़िन में दीजिएगा, ब्रेकफास्ट में दीजिएगा और डिनर में भी आप उसे खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हर।